इस वीडियो में बताई गई सारी जानकारी पब्लिक प्लेटफॉर्म पर उपलब्ध है। इसमें ऐसी कोई जानकारी नहीं दी गई है जिससे हमारे सुरक्षा बलों की गोपनीयता भंग होती है। Defence Detective सेना का सम्मान करता है और उन्हीं जानकारियों के आधार पर काम करता है जो सार्वजनिक रूप से मौजूद हैं।
नमस्कार दोस्तों, Defence Detective के एक और एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो दोस्तों, पाकिस्तान एक बार फिर से अपने ही गेम में फंस गया है। पाकिस्तान की पुरानी आदत है डबल गेम खेलने की। पिचहत्तर साल पहले जब से पाकिस्तान का जन्म हुआ है तब से वो डबल गेम खेल रहा है। हर बार उसे भारी नुकसान होता है, लेकिन तब भी वो सीखता नहीं है, अपनी गलतियों को दोहराता है। और इस बार भी उसने ऐसा ही किया है, रूस के साथ डबल गेम खेला है। जाहिर है भारी कीमत चुकानी पड़ सकती है पाकिस्तान को।
ये कीमत क्या हो सकती है, इसकी एक झलक मैं आपको दिखा देता हूं। Pakistani news website the news की इसी 20 सितंबर की रिपोर्ट देखिए। खबर के मुताबिक रूस इस बात के लिए राजी हो गया है कि वो पाकिस्तान को तेल देगा, वो भी डेफर्ड पेमेंट यानी देरी से किए गए भुगतान के साथ। इसका मतलब ये हुआ कि एक तरह से पाकिस्तान के लिए अच्छी खबर है, लेकिन ये अच्छी खबर बुरी खबर में बदल सकती है, क्योंकि पाकिस्तान के डबल गेम का पर्दाफाश हो गया है और रूस की तरफ से इस पर बयान भी आ गया है।
ये बयान है भारत में मौजूद रूस के राजदूत डेनिस अलीपोव का। अलीपोव का यह बयान रूस यूक्रेन युद्ध पर आया है, जिसमें पाकिस्तान का डबल गेम एक्सपोज हो गया है। अब आप कहेंगे कि लड़ाई तो यूक्रेन और रूस के बीच चल रही है, फिर इसके बीच में पाकिस्तान कैसे आ गया, उसने क्या डबल गेम खेल दिया? तो चलिए पहले आपको अलीपोव ने क्या कहा है वो बताता हूं, फिर आपको रूस यूक्रेन वॉर में पाकिस्तान के डबल गेम का पूरा कच्चा चिट्ठा सबूतों के साथ पेश करूंगा।
इसी 24 सितंबर को इकोनॉमिक टाइम्स की रिपोर्ट देखिए। हेडिंग को ध्यान से पढ़िए। अगर यूक्रेन को पाकिस्तान द्वारा हथियार सप्लाई किए जाने के बाद सच निकली तो रूस पाकिस्तान संबंधों पर इसका बेहद गंभीर असर होगा। अपने बयान में रूसी राजदूत डेनिस अलीपोव ने कहा है कि रूस ने पाकिस्तान से यूक्रेन को हथियारों की आपूर्ति की खबरों को बेहद गंभीरता से लिया है। अगर ऐसी रिपोर्ट्स की पुष्टि हो जाती है तो रूस पाकिस्तान संबंधों के लिए इसके गंभीर और नकारात्मक प्रभाव होंगे। अब जरा सोचिए कि ये गंभीर परिणाम क्या हो सकते हैं। जाहिर सी बात है, रूस बदला लेगा। पाकिस्तान सस्ती कीमत पर रूस से तेल खरीदने की जो बात कह रहा है उसमें भी उसे झटका लग सकता है। इस वक्त पाकिस्तान में पेट्रोल डीजल की कीमतें आसमान छू रही हैं। अगर रूस से सस्ती कीमतों पर पाकिस्तान को कच्चा तेल मिल जाता है तो पाकिस्तान की जनता को इससे बड़ी राहत मिल सकती है। पेट्रोल डीजल की कीमतें कम हो सकती हैं।
पर अब ऐसा होता दिख नहीं रहा है, क्योंकि रूसी राजदूत का यह बयान रूस का आधिकारिक बयान है, इसे हल्के में नहीं लिया जा सकता। और अगर खबर की पुष्टि रूस ने कर ली तो समझ लीजिए पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ी मुसीबत बन सकता है। रूस से सस्ते में तेल, गैस और गेहूं लेने का जो उसका सपना है उसी तरह पानी में डूब सकता है जिस तरह इस वक्त बाढ़ के पानी में आधे से ज्यादा पाकिस्तान डूबा हुआ है।
जी हां, क्योंकि बाढ़ की वजह से पाकिस्तान इस वक्त दाने दाने को मोहताज है। अन्न का एक एक दाना भी पाकिस्तान के लिए बेहद जरूरी है। आपको याद होगा, पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान जब रूस गए थे तब पाकिस्तानी मीडिया ने बड़ा हाइप किया था कि रूस से अब संबंध अच्छे हो रहे हैं। हालांकि उसी दौरान रूस ने यूक्रेन पर हमला कर दिया, जिससे अमेरिका पाकिस्तान से बेहद नाराज हुआ था। उस वक्त यही खबर आई थी कि पाकिस्तान रूस से तेल और वीट इंपोर्ट करेगा। हालांकि उसके बाद पाकिस्तान में सत्ता बदल गई और ना तो रूस से सस्ता तेल ही मिल पाया और ना ही गेहूं ही आ पाया। तो दूसरा बड़ा झटका वीट इंपोर्ट में पाकिस्तान को लग सकता है। अब चूंकि पाकिस्तान की सत्ता पर ताजा कब्जा शहबाज शरीफ का है, तो उन्होंने भी रूस से संबंध सुधारने की पूरी कोशिश की है, क्योंकि उन्हें भी पता है कि रूस से पाकिस्तान को फायदा हो सकता है। एससीओ यानी शंघाई कॉर्पोरेशन के मीटिंग में उनकी मुलाकात रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन से हुई। उसके बाद पाकिस्तानी मीडिया ने कहा कि बड़ी पॉजिटिव बातचीत हुई, दोनों नेताओं के बीच पाकिस्तान को तेल, गैस और वीट सप्लाईज की चर्चा हुई है। यानी पाकिस्तान को पूरी उम्मीद है कि रूस से उसे तेल, गैस और वीट मिल जाएगा।
देखिए, मुझे लगता है कि रूसी राजदूत के इस बयान के बाद ऐसा होना आसान नहीं रहने वाला है। एक बार फिर रूस पाकिस्तान के संबंधों में दरार बढ़नी शुरू हो चुकी है। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं, जरा सोचिए कि क्या रूस को यह बर्दाश्त होगा कि जिस यूक्रेन के खिलाफ वो लड़ाई लड़ रहा है उसकी सेना पाकिस्तान से दिए गए हथियारों की वजह से नुकसान उठाए।
इस वीडियो में आर्टिलरी के जो गोले आपको नजर आ रहे हैं उनके बारे में दावा किया गया है कि ये पाकिस्तान में बने हैं, इन्हें पाकिस्तानी ऑर्डिनेंस फैक्ट्री ने बनाया है। यूक्रेन में इन गोलों की सप्लाई पाकिस्तान की तरफ से की गई है। वीडियो में जो शेल्स दिखाई दे रहे हैं वो 122 mm के HE यानी हाई एक्सप्लोजिव आर्टिलरी शेल्स हैं। ये पाकिस्तान से भेजे गए हैं और ऐसा दावा किसी भारतीय मीडिया ने नहीं किया है, बल्कि ट्विटर का एक हैंडल है यूक्रेन वेपन ट्रैकर के नाम से। इसके करीब सात लाख फॉलोअर्स हैं। इसके बायो के मुताबिक ये यूक्रेन में पहुंचाए गए या कैप्चर किए गए हथियारों को ट्रैक करता है। इस वीडियो को पोस्ट करके यूक्रेन वेपन्स ट्रैकर ने लिखा है कि यूक्रेन की आर्मी की आर्टिलरी शेल्स की जरूरत एक अनऑर्थोडॉक्स सोर्स के द्वारा पूरा हुआ है। यूक्रेन के आर्टिलरी वाले 120 mm हाई एक्सप्लोजिव शेल्स जो पाकिस्तानी ऑर्डिनेंस फैक्ट्री द्वारा बनाए गए हैं, उनका इस्तेमाल करते हुए स्पॉट किए गए हैं। अपने अगले ट्वीट में उन्होंने पाकिस्तानी ऑर्डिनेंस फैक्ट्री की बुक की तस्वीर लगाकर यह दावा किया है कि इन्हें पहचाना जा सकता है। कुछ चीजों पर ध्यान दिया जाए तो मार्किंग्स भले ही अलग हैं, लेकिन ब्रिटिश ओरिजिन पैकेजिंग का इस्तेमाल पाकिस्तान ऑर्डिनेंस फैक्ट्री द्वारा बड़े पैमाने पर किया जाता है। साथ ही वीडियो में आर्टिलरी शेल का जो L I U four fuse दिख रहा है वो पाकिस्तानी 122 mm शेल में ही पाया जाता है।
देखिए, कहीं भी इस पर पाकिस्तान नहीं लिखा। जाहिर सी बात है, सीधी मार्किंग नहीं की जा सकती, वरना भेद खुलने में देर नहीं लगती।
लेकिन बावजूद उसके भेद खुल ही गया। इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म करने वाले कई जर्नलिस्ट और न्यूज वेबसाइट्स ने भी यही खबर दी है कि पाकिस्तान के द्वारा आर्टिलरी शेल्स यूक्रेन को भेजे गए हैं।
यूक्रेन और पाकिस्तान के बीच डिफेंस रिलेशन नए नहीं है। पाकिस्तानी सेना बड़े तौर पर यूक्रेनी हथियारों का इस्तेमाल करती है। इनमें यूक्रेन से लिए गए टी एटी यूडी टैंक भी हैं। पिछले साल फरवरी में पाकिस्तान और यूक्रेन के बीच इसी टैंक के रिपेयर और सपोर्ट के लिए 85 मिलियन डॉलर्स का कॉन्ट्रैक्ट भी हुआ था। इस खबर को दिखाने का मकसद यह है कि आप समझ सकें कि यूक्रेन की मदद पाकिस्तान ने क्यों की होगी। न्यूज वेबसाइट शेफर्ड ने 8 सितंबर 2022 को एक रिपोर्ट पब्लिश की, जिसमें बताया गया था कि किस तरह यूक्रेन को जो 122 mm एमुनेशन की सप्लाई की दिक्कत थी वो एक अनकन्वेंशनल तरीके से पूरी हो गई है। इसमें उन्हीं शेल्स की तस्वीर लगाई गई थी जो ट्विटर पर वायरल हुई थी। चूंकि खबर कितनी ऑथेंटिक है, इसलिए मैंने न्यूज वेबसाइट शेफर्ड के बारे में पता किया तो मुझे जानकारी मिली कि ये ब्रिटिश वेबसाइट है। ब्रिटेन की सरकार की वेबसाइट पर जाकर मैंने चेक किया तो पता चला कि इसका ऑफिस लंदन में है और ये साल 1980 में रजिस्टर की गई थी, यानी करीब 42 साल पुरानी संस्था है। कुल मिलाकर इस पर भरोसा किया जा सकता है। तो वेबसाइट शेफर्ड पर पब्लिश हुई ये रिपोर्ट एलिजाबेथ मालो की थी। एलिजाबेथ मालो कनाडा मूल की फ्रीलांस डिफेंस रिपोर्टर हैं। यूरोप की कई न्यूज एजेंसीज के अखबारों के लिए काम करती हैं। फिलहाल इटली के मिलान में रहती हैं। दुनिया भर में हथियारों की खरीद फरोख्त को इन्होंने कवर किया है और कर रही हैं। अपना ज्यादातर वक्त इन्होंने कतर में बिताया है। यूनिवर्सिटी सेंट एंड्रयूज से ग्रेजुएट हैं। टेररिज्म एंड पॉलिटिकल वायलेंस में इन्होंने मास्टर्स भी किया हुआ है।
तो इस रिपोर्ट से पहले एलिजाबेथ ने अपने ट्विटर हैंडल से भी बताया था कि ब्रिटेन के रॉयल एयरफोर्स द्वारा 6 अगस्त से ही C seventeen Globemaster transport plane Pakistan के रावलपिंडी में मौजूद नूर खान एयरफोर्स बेस से लगातार उड़ान भर रहा है, जो कि रोमानिया या साइप्रस से उड़ान भर रहा था।
दुनिया भर में फ्लाइट ट्रैक करने वाले बहुत सारे लोगों ने इस पर नोटिस किया। देखिए, ये जो नीली लाइन आपको मैप पर दिख रही है, ये उसी ब्रिटिश एयरफोर्स के सी सेवनटीन जहाज की ट्रैक लाइन है जो पाकिस्तान से उड़ी थी। उसने ईरान अफगानिस्तान वाला यह रूट नहीं लिया, बल्कि उसने लंबा रूट लिया। जाहिर है जितनी ज्यादा ये बात छुपाई जा सके उसके लिए उतना ही काम किया गया। तो ये जहाज ओमान, सऊदी अरब, इजिप्ट होते हुए यूक्रेन पहुंचा था। शेफर्ड वेबसाइट पर अपनी रिपोर्ट में एलिजाबेथ ने बताया कि 6 अगस्त से 21 अगस्त के बीच ब्रिटिश एयरफोर्स के सी सेवनटीन प्लेन ने करीब एक दर्जन बार उड़ान भरी। रोमानिया के क्लूज इंटरनेशनल एयरपोर्ट या साइप्रस में इपेस्कोपी में मौजूद ब्रिटिश एयरबेस से उड़ानें भरी गईं, जो सीधे पाकिस्तान के नूर खान एयरबेस गई थी। ब्रिटेन ने रोमानिया और पाकिस्तान के बीच एक एयर ब्रिज बनाया जिससे 122 mm के आर्टिलरी शेल्स, जो कि पाकिस्तान ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज में बनाए गए थे, उन्हें यूक्रेन पहुंचाया जा सके। खबर में उन्होंने आगे बताया है कि 30 अगस्त को सोशल मीडिया पर इसके सबूत भी दिख गए कि यूक्रेनी सेना ने पाकिस्तान से भेजे गए 122 mm के राउंड्स रिसीव कर लिए हैं। फ्रांस की न्यूज वेबसाइट ले मोंदे ने भी इसी 7 सितंबर को एक रिपोर्ट दी थी जिसमें बताया गया था कि यूक्रेन वॉर में नॉर्थ कोरिया, ईरान और पाकिस्तान सीक्रेट आर्म्स सप्लायर्स हैं, जिसकी वजह से यूक्रेन की जंग जारी है।
सीधी सी बात है भाई, धुआं वहीं उठता है जहां पर चिंगारी लगी होती है। जाहिर है बैलेंसिंग एक्ट के चक्कर में पाकिस्तान रूस यूक्रेन वॉर में भी डबल गेम खेलने की कोशिश की है, जिससे जिधर से भी फायदा मिल सके उठाया जा सके। लेकिन बड़े बूढ़े कह गए हैं कि दोधारी तलवार पर चलना अपने आप को मुसीबत में डालना होता है, और पाकिस्तान के साथ इस बार भी यही हुआ है।
जियोपॉलिटिका डॉट इन्फो नाम की न्यूज वेबसाइट ने भी इसी 20 सितंबर को इसे लेकर खबर छापी है, जिसकी हेडिंग में सवाल उठाया गया है कि क्या पाकिस्तान यूक्रेन को हथियारों से लैस करने में ब्रिटेन की मदद कर रहा है। इसका जवाब देते हुए इस आर्टिकल में कहा गया है कि ऐसा लग रहा है कि पाकिस्तान रूस के खिलाफ हो गया है। रावलपिंडी से हथियारों की डेली बेसिस पर यूक्रेन तक पहुंचाने में ब्रिटेन की मदद कर रहा है। इससे चीन भी पाकिस्तान से नाराज हो सकता है, क्योंकि यूक्रेन वॉर में वो रूस की मदद कर रहा है। इस रिपोर्ट में भी बताया गया है कि ब्रिटिश एयरफोर्स के सी सेवनटीन विमानों के जरिए पाकिस्तानी हथियारों की डिलीवरी यूक्रेन में की जा रही है और ये 6 अगस्त से शुरू की गई है, ठीक 5 दिन पहले जब पाकिस्तानी आर्मी चीफ जनरल बाजवा का ब्रिटेन दौरा शुरू होना था। जनरल बाजवा पहले पाकिस्तानी बने जो मिलिट्री एकेडमी सैंडर्स के परेड में क्वीन के प्रतिनिधि बनाए गए। जाहिर सी बात है, ऐसा स्पेशल ऑनर बिना किसी क्विड प्रो को के नहीं हो सकता। क्विड प्रो को यानी तुमने हमारा फायदा पहुंचाया तो हम तुम्हारा सम्मान करेंगे या तुम्हारा भी फायदा पहुंचाएंगे। खबर के मुताबिक ब्रिटेन और पाकिस्तान के सीक्रेट कॉर्पोरेशन से पाकिस्तान के जियोपॉलिटिकल ब्लॉक्स में नाटकीय बदलाव देखने को मिल रहा है। एक तरफ वो चीन के साथ संबंध बनाकर रखना चाहता है, दूसरी तरफ पश्चिमी देशों को भी दोस्त बनाकर रखना चाहता है, क्योंकि अगर उसे एफएटीएफ से निकलना है तो बगैर वेस्टर्न कंट्रीज की मदद के वो नहीं निकल पाएगा।
अब चूंकि पिछले 75 साल में पाकिस्तान ने खुद को इतने सारे डबल गेम में फंसाया हुआ है कि अब उसे खुद ही समझ नहीं आ रहा कि करें तो क्या करें। एक तरफ जाते हैं तो दूसरा नाराज हो जाता है, दूसरे की तरफ जाते हैं तो तीसरा नाराज होता है। रूस यूक्रेन वॉर में भी यही हुआ है। यूक्रेन को हथियार पहुंचाने का मतलब है सीधे तौर पर रूस से पंगा लेना, और पूरी दुनिया जानती है कि रूस से पंगा लेने का मतलब है कि बड़ी कीमत तो चुकानी पड़ेगी। खैर देखते हैं कि क्या होता है, क्योंकि रूसी राजदूत ने तो संकेत दे दिए हैं कि रूस इस घटना को बेहद गंभीरता से ले रहा है। पाकिस्तान के साथ रूस क्या करेगा ये तो आने वाला वक्त बताएगा। तो दोस्तों उम्मीद है कि आपको आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। तो भाई ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए, ज्यादा से ज्यादा लाइक कीजिए, और हाँ, आजकल आप लोग चैनल देख तो रहे हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं, तो भाई सब्सक्राइब भी कर लीजिए, जिससे इसी तरह के और वीडियोस आपको आगे देखने को मिलते रहेंगे। और साथ ही बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा, क्योंकि जैसे ही मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूंगा बेल आइकन आप दबा के रखेंगे तो उसकी जानकारी सबसे पहले आपको मिल जाएगी। तो जल्दी मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।